तो हेलो दोस्तो कैसे आप लोग मैं फिर से आ गया हूँ एक नाया मज़ेदार और धमाकेदार वीडियो लगे तो आज हम खेलेंगे Call of Duty Mobile तो यहाँ पर आप लोग देख लिजिए यहाँ पर कोल आप दूटी मोबाइल का इंटरफेस थोड़ा अलग होता है पबुदि जरसा नहीं होता इंटर तो इसे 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 थे व्यासरास देख लिजिए। सब्सक्राइब कर लिए है और लोग देख लिजेक, कैसा होता है यहाँ पर जो है याप Rainbow लंश पराइब कर सका हूँ ऐते तो यहां पर उटनने के बात मुझे गन बगरा मिलेगी और में बंदों को मारूंगा तो यहां पर जो यहां पर गन बगरा मिलती है मुझे पता नहीं है कि कौन से गन अच्छा है कौन से गन इतना अच्छा नहीं है लेकिन गेम में दिया गया हर गन अच्छा ही होता है हमको बस यह पता लगना चाहिए कि कौन से गन किस वक्त हमको यूज़ करना चाहिए तो यह आप एक बंडा मुझे दिखाए दिया था तो बंडा को कैसे मारता हो देख लो तो यह रियल बंडा था या बॉट था मुझे पता नहीं है क्योंकि पग्जी में जब एक बॉट आता है तो हमको पता चल जाता है क्योंकि हम लोग बॉक गेंग ज्यादा खेल रहे है अभी आगशी नहीं है लेकिन फिलाल तो सभी गन अच्छी होती है तो यहाँ पे दो बंडों को मैंने आरम से मार दिया तो यहाँ पे और प्ग्जी मोबाईल में बबबजे से यहाँ थोड़ किसी डिफ्रेंट सीजे आप लोग देख लिए जब कोई भी हाई लोकेशन से जम करते हैं नीचे तब यहां पर कोई भी डेमेज नहीं मिलता है जो पब्जी में अलागे डिफ्रेंट है क्योंकि पब्जी में हमको उसी जगा से अगर हम जम करेंगे तो हम नौक भी हो सकते है और पूरा डेमेज भी हो सकते है तो यहां थोर生 होता है यहां पर एक बंदा मेरे सामने जो था उस मेरी मेरे को देख तब भाग गया लेकिन मैंने उसने कर दिया और उसको से नक कर दिया तो यहां पर मैंने जो गेम है यह गेम मैं क्या कर रहा हूं वीan नथिक क्योंकि गेम थोड़ा सा सेलेंजिन लगना चाहिए क्योंकि जब मैंने सोलो फर्सेस सोलो खेला था तो मुझे थोड़ा सा इतना अच्छा नहीं लगा था क्योंकि मैं लोवर लिग में भी था और यहां पर जो बंदे थे बिल्कुली नूब बंदे आ रहे थे इसलिए मैंने अच्छा खेले क्योंकि सोलो फट्ट इस्कोर में थुरा सा सेलेंज आएगा क्योंकि चार बंदे को एक साथ मारा कर सकता है तो मैं यहां पर जितने भी बंदे मैं सामने केकर के आ रहे थे सबको में आराम से खतम कर दिया था तो मैंने इनका जो लूट बगे रहा था भी आ नया नया चाया लग रहा था तो यहां पर एक बंदा जो था इसने मुझे बहुत डेमेज दिया था माल्मॉस्ट ही मुझे नौक भी करने वाल та जा कि करने वाला था कर सकते हैं यहां पर यहां पर जो है प्लस पॉइंट ही कर सकते हैं लुग तो यहां पर बंडे को मारके में थूरा सा लुट ही कोशिस कर रहा है तो जब मैं उसको मारने के लिए गया था था पीसे से एक और बंड़ा आ गया था तो इसने मुझे बहुत डेमेज दिया था क्योंकि मेरा जो गन था वह रिलोड के लग गया था तब मैंने दूसरी गन पर सुश कर लिया था और इसको खतम कर लिया था तब इसने मुझे खतम करने बारा था तो यहां पर देख लिए जाप लोग कैसे जम बगरा लगा कर रहा हूं तो यहां पर एक सिस हो गए थे कि वह बंदा रस्टे की उस पर था और यहां पर जोन भी आ रहा था तो मैंने क्या क्या पहरे तो उस बंदा ने मेरा एक किल श मेरा रहा हूं तो यहां पर मैंने क्या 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 अपना दिमाग लगाया और मैंने जोम में जाने का टेक है तो यहां पर मैंने मैं सीधा ही दो रोके जोन में आ गया तो यहाँ पर एक सीज आप लोग notice कर पा रहे या नहीं पा रहे मुझे पता नहीं लेकिन मैं आप लोग को बता रहा हूं यहाँ पर जो एक मेफ है जो call of duty में जो एक मेफ है वो हमारे यंदेख पुबजी मूबाइल के सारे मैप की कौंबिनेसन है क्यां अगर ध्यान से देखेंगे तो आप लोगो इस मैप मेही से नोप एरेंगल मेरा मार सब लीवीग सभी मैप मिल जाएंगे आप रिजोन आद चुका है याँ पर मेरे को लेके सिफ टीन ही बंदे अभी बाक्थी है इन बंदों को मैं कैसे मारता आप लोग देख लीजिए तो यहाँ पर मैं उन बंदों को पहले धून रहा था क्योंकि आप पर पूरा ही गेम रस खेल रहा था क्योंकि मुझे इतना सल मिलते हैं तो यहां पर एक बंद ने पीशे की तरफ से मुझे थोड़ा से देमेज दिया था तो यह रियल बंदा था और था या क्या बंदा था मुझे पता नहीं कि रियल बंदा होता तो देमेज थोड़ा से ज़्यादा होता साइर यह नूब भी हो सकता है क्योंकि यह जीत चुका हूँ अगर तुम लोग को मेरा Call of Duty वाला ये वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्ली से जल्ली जाओ और मेरे सेनल को सब्सक्राइब कर दो